हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy A14 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन का जो storage है आप उसे कैसे खाली कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए आप ये वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपको अपने मोबाइल फ़ोन का storage अगर खाली करना है ना, तो सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की गैलरी को ओपन कीजिए। मोबाइल फ़ोन की गैलरी के अंदर आपकी जितनी भी फालतू की फ़ोटो वीडियोज़ आपने रख रखी हैं तो वो सारी की सारी फालतू की फ़ोटो वीडियोज़ जो है आपको परमानेंट डिलीट कर देनी है, ठीक है ना। खास करके आपको लॉन्ग वीडियोस आपको डिलीट करनी है जो आपने अपने फ़ोन की गैलरी में रख रखी है, क्योंकि देखिए लॉन्ग वीडियोस जो है आपके फ़ोन के storage को सबसे ज़्यादा कवर करती हैं। तो इस तरीके से आप जो है अपने फ़ोन की गैलरी से फालतू की फ़ोटो वीडियो डिलीट कर देंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि देखिए आपके मोबाइल फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं ना, इन सभी ऐप्स को रीसेट करना है, यानी कि इन सभी ऐप्स का डेटा क्लियर करना है। कैसे? देखिए किसी भी ऐप को आप उंगली से दबा के रखेंगे, एक छोटा सा पेज आएगा, इसमें आपको कोने में जो सर्कल के अंदर आई बटन दिखाई दे रहा है इसे टैप करना है। आपका ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको नीचे की साइड में ये storage पे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक तो क्लियर डेटा का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले इसे क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर डेटा पे टैप करना है। तो आपका एक पेज आएगा, इसमें आपको डिलीट पे टैप करना है। आपका ये जो डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से आपको अपने मोबाइल फोन के सभी ऐप्स को रीसेट कर देना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको ना अगला प्रोसेस ये करना है। देखिए आपके मोबाइल फ़ोन में ना काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जिन्हें जो कि फालतू के होंगे, जिन्हें आप जिन ऐप्स को आप बिल्कुल भी अपने फ़ोन में इस्तेमाल नहीं करते ना, उन सभी फालतू के ऐप्स को अपने फ़ोन से हटा देना है, यानी कि अनइंस्टॉल कर देना है। इससे आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा। देखिए ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ ना, क्योंकि अगर आप किसी भी ऐप को अपने फ़ोन में इंस्टॉल करते हैं तो वो जो ऐप होता है ना आपके फ़ोन का storage कवर करता है, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप फालतू के ऐप्स को हटा देंगे तो इससे आपके फ़ोन का जो storage है वो खाली हो जाएगा, ठीक है। अब आपको अगला प्रोसेस ये करना है। देखिए आपके मोबाइल फ़ोन में ना काफ़ी सारे ऐसे ऐप्स होंगे जिनके अंदर ना बैकअप की सेटिंग होती है, ठीक है। तो आपको जिस जिस ऐप के अंदर आपको बैकअप की सेटिंग मिलती है उन सभी ऐप्स के अंदर से बैकअप की सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पर मैं एक ऐप के बारे में बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने अपने फ़ोन की गैलरी को ओपन किया एग्जाम्पल के लिए, ठीक है ना। अब यहाँ पर आपको जो है सबसे ऊपर राइट साइड की टॉप पर ये प्रोफाइल पिक्चर होती है, इसे टैप करना है। यहाँ पर ये पेज आएगा, इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, तो ये बैकअप is of लिखा हुआ है क्योंकि मैंने बैकअप सेटिंग को पहले से बंद कर रखा है। अगर आपकी बैकअप सेटिंग चालू रहती है तो आपको नीचे की साइड ना ऑफ का बटन होगा, ऑफ पे टैप करके इसे बैकअप सेटिंग को बंद करना है, ठीक है। इसी तरीके से आपको और भी जिस जिस ऐप में बैकअप सेटिंग मिलती है उन सभी ऐप्स में से भी बैकअप सेटिंग को बंद कर देना है, ठीक है। अब देखिए ये तो हो गया आपके ऐप्स की बैकअप की सेटिंग के बाद। अब आपको अपने मोबाइल फ़ोन की बैकअप सेटिंग बंद करनी है। कैसे? देखिए आप मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करेंगे ना, इसमें आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा, ये अकाउंट एंड बैकअप का, इसे टैप करना है, ठीक है। देखिए आपको ये इसके अंदर आपको बैकअप डेटा, रिस्टोर डेटा, ये सभी डेटा सेटिंग आपको जो है ना बंद कर देनी है। देखिए मैं बैकअप सेटिंग इसलिए बंद करवा रहा हूँ क्योंकि देखिए बैकअप सेटिंग अगर चालू रहेगी ना तो इससे हमारे फ़ोन का जो storage होता है बार बार फुल हो जाएगा। तो अगर आप बैकअप की सेटिंग को बंद करेंगे तो इससे आपके फ़ोन का storage भी जो है वो खाली रहेगा, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस करना यह है कि आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज फ़ोन को रीसेट नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च आइकन पे आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट के सेटिंग में लेकर आएगा और रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो आ, storage है वो खाली हो जाएगा, ठीक है। आ, लेकिन यहाँ पर आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी काम का डेटा है, जो आपका जरूरी डेटा है ना, सिर्फ वही आपको किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर करना है या उसका बैकअप लेना है, ठीक है। फालतू का डेटा फ़ोन में ऐसे छोड़ देना है और रीसेट करने से फालतू का डेटा डिलीट हो जाएगा। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस बताए सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन का storage खाली हो जाएगा।